हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। राम मंदिर के लिए कानून बनाए सरकार। सबरीमाला केस में कोर्ट ने परंपरा का ध्यान नहीं रखा, भागवत। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के सर संघचालक मोहन भागवत ने गुरुवार को कहा, राम मंदिर के निर्माण के लिए सरकार को कानून बनाना चाहिए। राम जन्मभूमि की जगह अभी तक आवंटित नहीं की गई है। सबूतों ने पुष्टि की है कि उस जगह एक मंदिर था। अगर राजनीतिक हस्तक्षेप नहीं होता तो मंदिर बहुत पहले बन गया होता।
राम जन्मभूमि आंदोलन के एक सहयोगी संगठन के नाते हम कहते हैं नहीं, राम जन्मभूमि पर शीघ्रतापूर्वक राम मंदिर बनना चाहिए। ये ऐसे है और इस प्रकरण को केवल लंबा करने के लिए जो हस्तक्षेप चले हैं वो प्रकरण लंबा नहीं होना चाहिए, जल्दी निर्णय मिलना चाहिए। हमारे गौरव पुरुष हैं और ये अगर हमारे गौरव पुरुष है तो उनका स्मारक होना चाहिए। अब पता चल गया कि वहां मंदिर है, नीचे है, सब सिद्ध हो चुका है, फिर भी न्यायालय में प्रकरण है वो लंबा हो रहा है। अब कितना लंबा हो जाए भाई? हिंदू समाज तो कितने वर्षों से राह देख रहा है, वो लोग जानते हैं, सत्य भी जानते हैं, निर्णय तुरंत आ भी सकता है, लेकिन कुछ लोग हैं जिनको इस पर राजनीति चलानी है, वो इसको लंबा करते हुए दिखाई देते हैं। राजनीतिक लोग हैं, ये राजनीति नहीं आती तो मंदिर कब का बन चुका होता, सबके सहयोग से बनता, लेकिन राजनीति आ गई बीच। और इसलिए राम जन्मभूमि आंदोलन के एक सहयोगी संगठन के नाते हम कहते हैं नहीं, राम जन्मभूमि पर शीघ्रतापूर्वक राम मंदिर बनना चाहिए। ये ऐसे है और इस प्रकरण को केवल लंबा करने के लिए जो हस्तक्षेप चले हैं वो प्रकरण लंबा नहीं होना चाहिए, जल्दी निर्णय मिलना चाहिए। और हम कहते हैं कि सरकार कानून बनाए, कानून बनाकर मंदिर बनाए। इस मामले में हमारे संत महात्मा जो भी कदम उठाएंगे उसके साथ संग है।
भागवत ने यह भी कहा कि सबरीमाला मामले में सुप्रीम कोर्ट ने परंपरा का ध्यान नहीं रखा। ये कई सालों से चली आ रही है, लेकिन इनके मूल कारण का विचार ही नहीं किया गया है। दशहरे के मौके पर संघ मुख्यालय में हुए कार्यक्रम में भागवत ने कहा कि हमें शत्रुओं से बचाव का उपाय करना ही होगा। हमें ये करना होगा कि कोई हमसे लड़ने की हिम्मत ही ना करे। प्रजातंत्र में आंदोलन सामान्य बात है, लेकिन पिछले दिनों हुए आंदोलन में छोटी बातों को बड़ा किया गया। भागवत ने कहा, कुछ लोगों ने ये नियम बना रखा है कि देश के बाहर जाएंगे तो भारत की निंदा ही करेंगे।
ऐसा लगता है कि ये लोग आत्ममुग्धता के शिकार हैं। सरकार धीमे चलती है, ये हम 70 साल से देख रहे हैं, लेकिन कुछ लोग इस बात को नहीं मानते। देश में पंथ, जाति, संप्रदाय की विविधता है तो सबके हित में भी विविधता है, लेकिन समरसता और एकरूपता से चला जा सकता है। अन्याय की प्रतिक्रिया में किसी अन्य अन्याय को जन्म नहीं देना चाहिए। भागवत ने कहा, सुरक्षित देश वही रहता है जो शस्त्र अस्त्र बनाने में स्वावलंबी रहता है। वहीं कभी-कभी विदेशों से सैन्य उपकरण लेना जरूरी होता है, लेकिन हमें ये तय करना होगा कि सुरक्षा के लिए किसी दूसरे पर निर्भर ना रहें। सरकार की कई प्रकार की योजनाएं हैं, लेकिन इनमें समय पर मदद मिलनी चाहिए। समय पर मदद ना मिलना दुखद है। शासन प्रशासन को इसके लिए सक्रिय होना चाहिए। नागपुर से Jagruk TV की रिपोर्ट।